हाँ भाई बच्चों, गुड मॉर्निंग सभी को। Welcome to the S P Sharma classes. और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक टॉपिक डिस्कस करने जा रहा हूं, जिसमें हम यहाँ पे पढ़ेंगे कि अगर आपको कहा जाए कि आप एक लिस्ट को इनपुट करो, क्या करना है आपको, एक लिस्ट जो है लिस्ट को इनपुट कराना है। और लिस्ट को जो इनपुट कराओगे, मान लिया हमारे पास लिस्ट है, लिस्ट में पांच नंबर हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। तो आपको ऐसे नहीं करना कि एक एक नंबर को इनपुट कराओगे और एक एक नंबर को इनपुट कराकर फिर अपेंड करते रहोगे, वो नहीं करना है। आपको क्या करना है कि यही जो फॉर्मेट लिखा हुआ है इसी फॉर्मेट में इनपुट करा दो, एक ही लाइन में इनपुट हो जाए सारी, कितने भी नंबर हमें इनपुट कराने हो, और लिस्ट हमारी बनकर तैयार हो जाए। तो इस तरह का कुछ लॉजिक हमें यूज करना है। तो किस तरीके से हम कर सकते हैं कि आपसे अगर कहा जाए कि आप एक लिस्ट क्रिएट करो, यूजर डिफाइंड लिस्ट, जिसमें यूजर अपनी मर्जी से नंबर एंटर करेगा, ठीक है, रन टाइम पे, तो यूजर डिफाइंड लिस्ट होनी चाहिए एन नंबर्स की। तो वो किस तरीके से हम इनपुट कराएंगे? तो देखो, आपको पता होगा कि पाइथन में अगर हमें कुछ भी चीज इनपुट करानी होती है तो हम इनपुट नाम का एक फंक्शन लेते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर जो है इनपुट नाम का एक फंक्शन यूज करता हूं, मैंने लिखा एल इक्वल टू और इनपुट नाम का एक फंक्शन लिखा और इनपुट में कर दिया एंटर ए लिस्ट। लेकिन ये इनपुट जो है इसका रिटर्न टाइप क्या होता है, इसका रिटर्न टाइप होता है स्ट्रिंग, ठीक है। तो यहाँ पे एंटर ए लिस्ट हमने कर दिया है, ये क्योंकि लिस्ट इन वो रिटर्न नहीं करेगा, ये तो रिटर्न करेगा स्ट्रिंग को। हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए लिस्ट। अगर आप इसको प्रिंट करा दोगे इसी तरीके से, और प्रिंट कराने में आप एल को प्रिंट कराओगे और फिर आप अगर प्रिंट करके देखना चाहो कि इसमें कितने एलिमेंट है, एल ई एन ऑफ एल, ठीक है, ये मेथड लगाया, इस प्रोग्राम को सेव किया। अब देखो यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, अगर मान लिया मैंने एक लिस्ट करी वन टू थ्री फोर फाइव, पांच एलिमेंट लिखे, आउटपुट में तो आ गया, लेकिन यहाँ पे ग्यारह दिखा रहा है, लेंथ ग्यारह, लेंथ होनी चाहिए पांच, लेकिन लेंथ आ रही है ग्यारह। क्यों आ रही? क्योंकि ये स्ट्रिंग है, ये लिस्ट नहीं है भाई। यहाँ पर ये जीरो इंडेक्स होगी इसकी, ये वन होगी, ये टू होगी, ये थ्री होगी, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, ये एट, ये नाइन और ये टेन हो गई हमारे पास। अच्छा, तो टेन इंडेक्सिंग तक हो गई, तो टोटल एलिमेंट कितने हैं, ग्यारह एलिमेंट हैं। ठीक है, इंडेक्सिंग जीरो से लेके टेन तक हुई, एलिमेंट टोटल ग्यारह हुए। जबकि हमारे पास क्योंकि ये स्ट्रिंग है, ये स्ट्रिंग की फॉर्म में आया है आउटपुट, हमें तो लिस्ट की फॉर्म में चाहिए था, हमें तो आउटपुट पांच चाहिए था, हमें तो ये इस तरह से चाहिए था वन टू थ्री फोर फाइव थे, तो इंडेक्सिंग ऐसा होनी चाहिए थी जीरो वन टू थ्री फोर और पांच एलिमेंट आ जाते। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा भाई, अब तो हमें कि वन बाय वन करके अपेंड करो, ये सॉल्यूशन नहीं है, लेकिन सॉल्यूशन बहुत ही सिंपल है। आप इसके सामने इवैल लगा दो। इवैल हमारे पास एक फंक्शन होता है जो एज ए एक्सप्रेशन लेता है। ठीक है, जब हम अब इसको रन कराएंगे तो अब देखेंगे आप यहाँ पर क्या होगा हमारे पास। यहाँ पर आपने लिखा वन टू थ्री फोर और फाइव, और जैसे ही एंटर करें अब क्या आ गया हमारे पास पांच एलिमेंट। ये लिस्ट बन गई है, ये स्ट्रिंग नहीं है। आप कोमा के बाद में भी स्पेस देख सकते हैं, ऊपर जैसा लिखा था बिल्कुल एज इट इज आया था, यहाँ पे ऐसे नहीं, यहाँ पे लिस्ट की फॉर्म में आया है। लिस्ट का कोई भी फंक्शन यूज कर सकते हो अब यहाँ पर। ठीक है, आप कितने भी एलिमेंट यहाँ पे इनपुट करा सकते हो। तो एक ही लाइन में आपको एन एलिमेंट की लिस्ट अगर क्रिएट करनी है तो कैसे कर सकते हैं, इनपुट के साथ इवैल का यूज करेंगे और ये हमारे पास क्रिएट हो जाएगी लिस्ट। ठीक है, तो इस तरीके से हम करते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।